नमस्कार दोस्तों, Welcome to my YouTube चैनल स्टेज़ॉप , अगर आप चैनल पर नहीं आयो हो तो आप सर्केश्थ दोस्तो चैनल को सब्सक्राब करके सब्सक्राब करके सप्सक्राब कीजिए गई दोस्तों अब जो पिक्चर देख रही है यह आई-ई-ई-टी माद्रस का पिक्चर है यह पर दोस्तो आई-ई-ई-ई-टी माद्रस पर रेकूट्मेंट होने वाल है मैं आप लोग को पोस्ट और सलरी बाता रहा हूं यह है दोस्तो ओफिश्यल नोटिफिकेशन का पीस अब देख सकते ह इन देखे दोस्तो यह पर जो पहला पोस्ट है चीप सिक्रूट उपिसर आपर मेक्सिमाम एज लिमिट पचास और आप लोग को जो पेस्किल मिलेगा लेबल 12 का पेस्किल मिलेगा बहुत अच्छा बहुत अच्छा सलरी मिलने माला है टूटल वान पोस्ट है जिस वे यू यू पच के लिए वन पोस्ट उटल वान पोस्ट तूटल वफिसर च के लिए सबस्ट स्वचेमाम एज लिमिट 45 या एयः आप लोग को लेवल 10 का सलरी मिलेगा और वन पोस्ट है यू ऊ sırि इन उप पॉस्ट उपर पे जून्यार शूं चछिपर इंटिर जिसका मीक्सिमा टू एस्ट के लिए वन सेगंड ग्रूब बी में एसिस्टेंट सिगरूर्टी ओविशर 32 एर मैक्सिमाम लेवल 6 का सलरी मिलेगा टूटल 4 पोस्ट जीसमें युवार के लिए 3 औबीसी के लिए 1 प्रिंसिपल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर मैक्सिमामेज लिमेट 32 एर लेवल टूटल 3 पोस्ट युवार के लिए 2 पोस्ट और विश्ट के लिए 1 पोस्ट ग्रूप C में जुन्ये र toast लेबल 3 का सलारी मिलेगा और टुटल पोस्ट है 30 में यूर के लिए 15 EWS के रिट के लिए 3 और विसी के लिए 8 SC के लिए 4 ST के लिए नहीं है और Cook, Maximum Age Limit 7.0, Level 3 का सलरी मिलेगा, Total 2 Post है, Your Candidate के लिए, Driver, Maximum Age Limit 7.0, Level 3 का सलरी मिलेगा, 2 Post है, जिसमें Your के लिए 1 Post, OBC के लिए 1 Post, Security Guard, Maximum Age Limit 7.0, Level 1 का सलरी मिलेगा, जोके 8000 से स्टार्ट होता है, 10 Post Total, जिसमें Your के लिए 5, EWS के लिए 1, OBC के लिए 2, SC के लिए 2, ST के नहीं है, दोस्तो आप आता हूँ, अब यह गया, Vacancy Details और Salary आपने देखा, अब यह आता है दोस्तो, Qualification, देखाता हूँ मैं आप लोगों, यह पर आप देख सकते हूँ, Post twice Qualification, दोस्तो, पहला पोस्ट है, Security Officer, One Post, You Work and Date के लिए, जिसमें जो Qualification Master Degree, from Recognacity University, 50% Mark के साथ Master Degree होना चाहिए, CGPA from Recognacity University Institute, Option 2 में, at least आपको 15 साल का relevant experience होना चाहिए, यानि, as a Security Officer, आपका इस तरह का 15 साल का आपकी पास experience होना चाहिए, जिसमें, 5-year experience in supervisory capacity, जिसमें आपको 15 साल की experience में से 5 साल आपको supervisor की रूप में, security supervisor की रूप में, कामकंड का experience होना चाहिए, यानि, लेबल 11 में, लेबल 11 का 523 जिसमें ग्रेट पे 6400 रेंक में, आपको काम करने का experience होना चाहिए, किसी भी Central Government, या फिर State Government, या फिर Major of the Army, और equivalent rank, equivalent rank, जैसे कि Navy Air Force में, और इसके बराबर rank, police and security cadre, government organization इस तरह में, तोस्तों, यह candidate, यह post, freshers candidate के लिए नहीं है, Assist and Register, जिसमें 2 पोस्ट है, UR के लिए 1, EWS के लिए 1, या पर आपको दोस्तों, Master degree चाहिए, 50% Mike के सथ, किसी भी रिकोगने से, अकडेमी से, और या पर desirable कुछ पोस्ट दिया गया है, आप लोग देख लिजेएगा, यह होगा, तो भी आप apply कर सकतो हो, नहीं, desirable qualification ना होने से दोस्तो, Sports Officer, वान पोस्ट, UR के लिए, या पर essential qualification आपको graduate, with master degree, in physical education, या फिर sports science, इन दोनों subject में से, किसी में आपको graduate होना चाहिए, master degree भी होना चाहिए, with master degree, 50% Mark के साथ, और 5 साल relevant experience होना चाहिए, आपको, university, institution, state level, national level, किसी भी लेबल पे, आपको, experience होना चाहिए, as a sports officer, काम करने का, दोस्तो, next post अधा, junior superintendent, 9 post, UR के लिए 3, EWS के लिए 1, OBC के लिए 2, SC के लिए 2, ST के लिए 1, इसमे एसेंचिल आपको bachelor degree होना चाहिए, आर्स साइन्स पे, यानि B.A.B.S.C. या फिर, humanities including commerce, कमर्स में भी होगा, 60% Mark के साथ, और 6 साल का, आपको, CGB University, 6 years of administrative, आपको 6 साल का administrative experience होना चाहिए, दोस्तो, assistant security officer, के लिए 4 post, UR के लिए 3, OBC के लिए 1, जिसमे बैचलार degree होना चाहिए, 60% Mark के साथ, recognition university, institute, with military, military, police, military, या फिर, police, या फिर, NCC, and firefighting, training, and 6 years of relevant experience, आपको 6 साल का experience होना चाहिए, riding, riding of vehicle, motor vehicle, आपको गाड़ी भी चलाना आना चाहिए, आपको relevant experience, unavailable to ride, विसो साल का relevant experience होना चाहिए, और आपको riding आना चाहिए, bike riding, car, car, चलाना, physical training instructor, 3 post, जिसमें, 2 post, UR के लिए, 1 post, OBC के लिए, जिसमें, दोस्तो, graduate चाहिए, आपको, physical education पे, साथ में आपको, graduation with bachelor of physical education, BPE, equivalent with this, इसकी बराबर, और तबह इसकी बराबर कोई भी degree, 60% mark के साथ, और तीन सार का relevant experience आपको होना चाहिए, university level, institute, at state level, या फिर किसी भी national level पे, should be specialization at the sports and the hockey, यह पर, जो specialized hockey आपको दिया गया है, physical training के लिए, जिससे आपको होना चाहिए, वह होकी, athletics, swimming, football, basketball, badminton, यह से होने से आपको अच्छा है, junior assistant, जिसके लिए 30 post है, UR के लिए 15, EWS के लिए 3, OBC के लिए 8, ESC के लिए 4, essential qualification तो से आपको bachelor degree होना चाहिए, in arts, science, यह फिर humanities, including commerce, 60% mark के साथ, यह पर आपको पास होना परेगा, और यह पर जोस्तों, आपको knowledge of computer operator, आपको computer चालाना आना चाहिए, यह पर किसी EAR का experience नहीं दिया है, दोस्तों next option, next आता है, दोस्तों यह option यह 8 में cook, यह पर 2 post यह work in rate के लिए, जिसमें, B.S.C. in hotel management, qualification, hotel management and catering technology, with 60% mark के साथ, किसे भी recognized university or free institute, और 3 साल का relevant experience चाहिए, अगर यह नहीं है, तो आपके पास, अगर 3 साल का diploma है, in hotel management and catering में, with 60% mark के साथ, और 5 साल का experience है, hotel management में काम करने का, तो भी आप apply कर सकते हो, नेक्स्ट अधर द्राइबर पोस्ट, यह आपको 2 post है, 1 UR, 1 OBC, जिसमें 12 पास होना चाहिए, और light and heavy duty driving license आपके पास होना चाहिए, light vehicle, heavy vehicle license आपके पास होना चाहिए, beige plus 2 year experience, यहान आपको 2 साल का गाड़ी चलना का experience भी चाहिए, security guard के लिए 20 10 post है, UR5, EWS1, OBC2, HC2, जिसमें qualification आपको SSLC आनि 10 पास होना चाहिए, और physical fitness standard desirable, desirable NCC certificate, अगर आपके बस NCC certificate होगा, तो आपको फाइदा मिलेगा यहापर, और physical fitness standard लिया जाएगा, यहापर तो notification दोस्तों इतना ही है, long notification नहीं आया है, exam pattern वगर कुछ नहीं आया, ठीक है, इसका link मैं आप लोगो video description पर provide कर दूँगा,